नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? नमस्कार, मैं हूं Rakesh, आप लोगों के सामने स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। SUPERTET के लिए नया लेक्चर आप लोगों के सामने है, जिसमें कि हम लोग जीएस के विषय में ये इंडियन हिस्ट्री का मॉडर्न पीरियड का जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है गांधीयन एरा। अगर हम आधुनिक भारत के इतिहास को अगर हम बांटें तो इसमें गांधीयन युग से हमेशा क्वेश्चन पेपर में आए हैं, पीसीएस से लेके केवीएस, यूपीपीसीएस, SUPERTET या अन्य जो परीक्षाएं जैसे पेट जैसी एग्जाम है या, या लेखपाल की परीक्षा अगर आप दे रहे हैं, डीएसएसबी की परीक्षा दे रहे हैं, सब में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट ये, ये काल है भारत के आधुनिक काल में स्वतंत्रता का जो संघर्ष था उसका एक बहुत बड़ा पीरियड जो कि लगा लीजिए 1915 के बाद से गांधी युग का माना जाता है 1945 तक, 1947 तक। और इस पीरियड के दौरान जो गांधी जी के तीन बड़े आंदोलन हुए थे अगर देखें जाए तो असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन। इसके अलावा कई सारे छोटे आंदोलन उनके द्वारा खड़े किए गए और इन्हीं पीरियड में गांधी जी को एक मास लीडर के रूप में एक संज्ञा मिली कि एक ऐसा लीडर भारत में तैयार हुआ जिसके पीछे जनता खड़ी थी। अब तक नेता थे, बहुत बड़े-बड़े नेता थे, लेकिन पूरे सभी वर्गों का जो समर्थन था वो गांधी जी की तरह पहले किसी को नहीं मिला था। तो गांधी युग से हमेशा क्वेश्चन पेपर में आते हैं, SUPERTET में भी आएगा, केवीएस में भी आएगा। आप किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इन प्रश्नों को जरूर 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 अच्छे से प्लीज़ करिएगा। पहला क्वेश्चन बहुत ईजी सा है, आपके सामने बिल्कुल लगा हुआ है, पेपर में हजारों बार पूछा गया है कि गांधी जी ने सबसे पहले जो सत्याग्रह किया था वो कहाँ किया था। आंसर में कुछ नहीं है, आंसर है इसका चंपारण। चंपारण जो कि पश्चिम में, बिहार के पश्चिम का एक बहुत बड़ा जिला था, जिसको जो अब दो हिस्सों में है, पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण। और यहाँ पर नील की खेती के विरोध में जो अंग्रेज़ों के द्वारा जो ज़बरदस्ती एक नियम के तहत आ, किसानों से नील की खेती कराई जाती थी, तीन कठिया सिस्टम जिसको बोला जाता था कि एक बीघे में तीन कट्ठे पे आपको नील उपजाना मतलब कंपलसरी है, है ना, उसके खिलाफ इन्होंने सत्याग्रह किया था और अंततः इसमें कामयाब हुए थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट था। गांधी जी के भारत आगमन पे जब फाइनली वो इंडिया में अराइव्ड हुए, उसके बाद ये उनका सबसे बड़ा आगमन माना जा सकता है। और यहाँ से कई क्वेश्चन आते हैं। यहाँ से आता है कि ये इनको चंपारण लेकर उनके कौन गया था, राजकुमार शुक्ल, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद जी भी इनके साथ गए थे। इसके जस्ट बाद दूसरा इन्होंने आंदोलन किया था अहमदाबाद मिल मजदूरों का। अहमदाबाद में प्लेग फैल गया था, जिसकी वजह से जो मिल मजदूर थे वो बोनस की मांग कर रहे थे, एक्स्ट्रा पैसे की मांग कर रहे थे, जो कि मिल मालिक नहीं मान रहे थे, और उसके लिए मजदूरों की तरफ से गांधी जी ने सत्याग्रह किया। तीसरा था खेड़ा सत्याग्रह, किसानों के लिए किया था। ये तीन पेपर में आते हैं हमेशा, ठीक है ना, इसको जरूर ध्यान दीजिएगा, पेपर में यहाँ से कई सारे क्वेश्चन निकल के आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर हम चलें, अंग्रेज पुलिस अफसर सॉन्डर्स की हत्या किसने की थी, या अंग्रेज पुलिस अफसर सॉन्डर्स को किसने गोली मारा था? बटुकेश्वर दत्त, रामप्रसाद बिस्मिल, चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह। इन चारों में क्या बात कॉमन है? क्वेश्चन को थोड़ा बड़े स्तर पर देखिए। ये चारों हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के सदस्य थे। एक पहला ज़बरदस्त विरोध करने वाला एक ऐसा संगठन था आधुनिक भारत में, जिसने अंग्रेज़ों को उन्हीं की भाषा में जवाब देना शुरू किया। ठीक है, और इसके अंतर्गत भगत सिंह ने कैप्टन सॉन्डर्स की हत्या की थी, जो कि जिनके ऊपर आरोप था कि उन्होंने लाला लाजपत राय की की मृत्यु उनकी वजह से ही हुई थी। ठीक है, तो लाहौर में उनकी हत्या हुई थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डी क्वेश्चन। ये लोग काकोरी वाले केस में भी थे। काकोरी जो आ, कांड में जो ट्रेन लूटी गई थी उसमें भी थे। राम प्रसाद बिस्मिल जी को उसमें फांसी हुई, चंद्रशेखर आज़ाद, ये सारे लोग उसमें पार्टी बने थे, उसमें क्रिमिनल के रूप में अंग्रेज़ों की तरफ से घोषित किए गए थे ऑफेंस में। ठीक है, तो ये आंसर हो गया आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें तो जय हिंद का नारा किसने दिया था? देखिए क्वेश्चन बड़ा इजी सा है, लेकिन बहुत इजीली हम इसको गलत भी कर देते हैं कई बार। तो जय हिंद का नारा कंफ्यूज नहीं होना, सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, दिल्ली चलो, जय हिंद, ये सब सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। डन। तीस क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन हो गए। आज हम तीस क्वेश्चन करेंगे भाई। चौथा क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पे देखिए, चौथा क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पे देखिए क्या बोल रहा है। एक मिनट, एक मिनट, सॉरी, हाँ सॉरी। निम्नलिखित में से किस वर्ष में मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र की मांग की या पृथक, प्रथम अलग से एक देश के रूप में पाकिस्तान का संकल्प स्वीकार किया? मतलब मुस्लिम लीग ने अपने प्रस्ताव में, में पाकिस्तान के लिए प्रस्ताव पास किया कि हमारी पार्टी या पाकिस्तान की मांग करेगी, किस सेशन में या किस वर्ष में? जल्दी बताइए। ऑप्शन आपके आगे हैं 1907, 1922, 1931, 1940। आंसर है 1940, डी। डी। पाकिस्तान के उसके मुस्लिम लीग के बहुत सारे प्रोमिनेंट लीडर्स थे, रहमत अली हों या मोहम्मद इकबाल हो, इन सभी लोगों ने पाकिस्तान के समय समय पे मांग की थी। क्वेश्चन अगर एक और आए कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई, तो 1906 से 1907 के बीच में। ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। जो ईस्ट ऑफ पाकिस्तान था, जो आज का बांग्लादेश है, बेसिकली मुस्लिम लीग की स्थापना में उस क्षेत्र का ज़्यादा योगदान था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1945, सॉरी एक मिनट मुझे दीजिए, सॉरी, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत संघ में सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिलाया गया था? आपको पता है जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत किस प्रकार से था? जब एक तो, एक तो भारत था ब्रिटिश इंडिया, है ना, जो ब्रिटेन के कब्जे में पूरा हिस्सा था, उसके दो भाग हुए, पाकिस्तान और भारत। और बाकी जो ब्रिटिश इंडिया के कब्जे में नहीं था वो थी रियासतें, छोटी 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 रियासतें थी पूरे देश भर में। और वो रियासतें थी 552, कितनी थी? 552, पाँच सौ बावन छोटी बड़ी रियासतें थी। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कोई भी रा-, नए राज्य को अंग्रेज़ों ने अपनी सत्ता में नहीं मिलाया था। जो ही उनके पास हिस्सा मिला था, जो भी जिस जगह पर उनका कब्जा था, उसी पे उन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस तक राज किया और बाकी हिस्सों को उन्होंने प्रिंसली स्टेट घोषित कर रखा था, रजवाड़े राज्य। तो ये पाँच सौ बावन थे, इसमें से पाँच सौ उनचास तो अपनी मर्जी से भारत या पाकिस्तान में सम्मिलित हो गए थे। बिकॉज जब बंटवारा हुआ तो ये घोषणा कर दी गई कि जो ब्रिटिश इंडिया है इसके दो हिस्से होंगे, सर रेडक्लिफ ने पूरी बॉर्डर क्लियर किया इंडिया पाकिस्तान का। उसके बाद रियासतों को ये बोला गया कि आप अपनी मर्ज़ी से किसी के साथ भी जा सकते हैं। तो पाँच सौ उनचास रियासतों ने अपना भाग्य चुन लिया, कोई इंडिया के साथ गया, कोई पाकिस्तान के साथ गया। तीन रियासतें, जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर, ये अलग रहे, इन्होंने किसी के साथ मिलाया नहीं। बाद में इसका अगर आप देखेंगे तो हैदराबाद और जूनागढ़, इन दोनों को बलपूर्वक फौज से लिया गया। और कश्मीर का इशू जो था वो आप लोगों को पता है कि कश्मीर में कबीले हमले हो गए और उसके बाद विवादास्पद स्थिति बन गई, जो कि आज तक विवादास्पद स्थिति बनी हुई है। भारत कश, का एक अभिन्न अंग है कश्मीर, जिसमें कि पाकिस्तान ज़बरदस्ती इंटरफेरेंस करने की कोशिश करता है। ठीक, तो ये ए ऑप्शन हो गया कि बल से किसको जीता था, हैदराबाद, निज़ामों के शासन से। नेक्स्ट, किसने कहा था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? पता है आप लोगों को, सुभाष चंद्र बोस जी। इस क्वेश्चन को डिस्कशन कर लिया, सुभाष चंद्र बोस जी। नेक्स्ट, देशबंधु की उपाधि से कौन संबंधित है? मतलब देशबंधु की उपाधि से किसको संबंधित माना जाता है कि या किसको सीधे सीधे अगर हम कहें कि देशबंधु कहा जाता है? बी आर अंबेडकर, चितरंजन दास, विपिन चंद्र पाल या रविन्द्रनाथ टैगोर? बताइए जल्दी। बी आर अंबेडकर या चितरंजन दास? चितरंजन दास जी को कहा जाता है। मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास स्वराज पार्टी की स्थापना की थी, बहुत बड़े कांग्रेसी लीडर भी थे। उन्नीस सौ बाईस से चौबीस के बीच में इन लोगों ने स्वराज पार्टी की स्थापना की। जब असहयोग आंदोलन फेल हो गया तो उसके बाद काफ़ी बिखराव हुआ कांग्रेस पार्टी में। गांधी जी को लेकर भी थोड़ी नाराज़गी थी बड़े नेताओं में, और उसका नतीजा हुआ कि मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के नेतृत्व में स्वराज पार्टी की स्थापना हुई। तो बी ऑप्शन जो हमारा है वो करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, सबको पता है, लाहौर में। लाहौर, कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन लाहौर में हुआ जिसमें पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो प्रस्ताव किस वर्ष पास किया गया था? 1940, 1941, 1942 या 1946? तो भारत छोड़ो हुआ कब था आंदोलन, है ना, क्विट इंडिया मूवमेंट 1942, तो आंसर होगा 1942। बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया था, है ना, किस साल में? सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की थी, कहाँ पे? सिंगापुर में, और दिल्ली चलो का नारा दिया, किस वर्ष की ये घटना है? तो ये हो जाएगा 1943 में। 1942 में आज़ाद हिंद फौज की स्थापना हुई और 43 में ये दिल्ली चलो का नारा दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर हम चलें, मैच करना है पर्सनालिटीज़ को, ये सबके ये प्रकार से उपाधियां हैं जिसको दी गई थी। खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी बोला जाता था, सुभाष चंद्र बोस को नेताजी बोला जाता था, गांधी जी को महात्मा गांधी बोला गया और रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव बोला गया। ठीक, सबको पता है, ये बेसिक क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। असहयोग आंदोलन 1920 से 1922 में निलंबित क्यों किया गया? आपको पता है असहयोग भारत का ऐसा आंदोलन था जो कि अगर देखा जाए तो स्वदेशी आंदोलन के बाद सबसे बड़ा आंदोलन था और इसमें अंग्रेज़, अंग्रेजी सरकार की हिम्मत टूट गई थी। काफ़ी लोगों लोग को लगने लग गया था कि शायद इसी से एक, एक, एक वास्तविक हल की ओर देश आगे बढ़ सकता है। लेकिन चूँकि यह आंदोलन शुरू से एक अहिंसक आंदोलन के रूप में गांधी जी ने प्रण लिया था और 1922 में जब 5 फरवरी को चौरी चौरा जो गोरखपुर में स्थान था वहाँ पे एक हिंसात्मक घटना हो गई जिसमें अंग्रेज़ों का एक थाना फूंक दिया गया जनता के द्वारा और उस घटना के बाद गांधी जी ने आंदोलन वापस ले लिया और इससे नाराज़ होकर काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी व्यक्त हुई बड़े नेताओं में। तो इस घटना की वजह से ना ये आंदोलन वापस हो गया था और आ, बहुत समय तक गांधी जी इसकी वजह से सक्रिय भी नहीं रहे। बहुत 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 बड़े पॉइंट पे या ये जो घटना ने इस आंदोलन को थोड़ा सा कमज़ोर किया था। नेक्स्ट पॉइंट, 1919 में जो जलियांवाला बाग का हत्याकांड हुआ था कहाँ हुआ था सबको पता है। जालियांवाला बाग मतलब चारों तरफ जालियाँ लगी हों ऐसा बाग, यह है जी अमृतसर में। अमृतसर में जालियांवाला बाग था जो कि एक बहुत ही ख़राब कानून आया था 1918-1919 में, जिसका नाम था रॉलेट एक्ट। ये बेसिकली राजद्रोह के ऊपर एक बना अधिनियम था जिसके अंतर्गत भारतीय देश में जो, जो भी अंग्रेज़ों के खिलाफ क्रांति की घटनाएं हो रही थी उसको रोकने के लिए क्रूर शासन लाया गया था, लाया गया था। एक क्रूर कानून लाया गया था जिसके अंतर्गत बिना किसी जिरह के, बिना किसी सबूत के, किसी को शक के आधार पर भी अरेस्ट किया जा सकता था और दो साल तक की सज़ा उसको हो, हो सकती थी। इसके विरोध में देश में अलग अलग हर जगह आंदोलन हो रहे, होने शुरू हुए। इसी के तहत अमृतसर में तेरह अप्रैल के दिन आंदोलन हो रहा था, एक बैठक हो रही थी शांतिपूर्ण। जालियांवाला बाग नाम का एक स्थान था, एक पार्क था उसमें, और वहाँ का अमृतसर का जो जनरल था उसने आके वहाँ पे बहुत ज़बरदस्त तरीके से फायरिंग करवा दी और गोलियाँ चलवा दी, और गोलियाँ तब तक चलती रही बताते हैं जब तक गोलियाँ ख़त्म नहीं हो गई। तो ये इस घटना को जालियांवाला बाग का नरसंहार या हत्याकांड बोला जाता है। ब्रिटेन सरकार ने भी इसके लिए माफ़ी मांगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर चलें, नमक सत्याग्रह, जिसको आप लोग बहुत साधारण रूप से दांडी मार्च के रूप में जानते होंगे, दांडी मार्च। नमक सत्याग्रह कब हुआ था आप लोगों को पता होगा। नमक सत्याग्रह 1930 में हुआ, 1930 में हुआ, ठीक है। 12 मार्च को स्थापना को यात्रा शुरू हुई और 5 अप्रैल को कानून बना, कानून तोड़ के नमक कानून तोड़ा गया गांधी जी के द्वारा। ये बहुत फेमस था। ये नमक सत्याग्रह क्या था कि नमक बनाने के ऊपर कई सारे कानून लगाए गए थे। जो भारतीय लोग नमक बनाते थे, जो आम लोग, उनको नमक बनाने की अनुमति नहीं थी और नमक बनाना वहाँ की जीविका थी। तो ये कानून तोड़ा गांधी जी ने खुद चल के। बहुत ही फेमस था, बहुत ही फेमस। नवसारी डिस्ट्रिक्ट में दांडी नाम का स्थान था समुद्र के पास, वहाँ पे साबरमती से पूरी यात्रा हुई थी, ठीक है, 340 किलोमीटर की, और बहुत ही अद्भुत यात्रा थी। तो 1930।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस कृत्य के कारण भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को 23 मार्च 1931 को फांसी की सज़ा सुनाई गई? 23 मार्च 1931 शहीदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। गांधी इरविन पैक्ट 5 मार्च 1931 को हुआ था, उसके जस्ट बाद 23 मार्च को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु जी को फांसी दे दी गई थी। किस लिए दे दी गई थी? इसमें मुख्य रूप से ये है, उन्नीस सौ उनतीस में जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली थी उसमें बम फेंकने के जुर्म में इनको दोषी बनाया गया। इसके साथ साथ 1928 में जो लाहौर में जो सॉन्डर्स की हत्या की गई थी उसके लिए ज्वाइंट रूप से ये एक प्रकार से कारण तो ये बनाया गया था, लेकिन यहाँ गिरफ्तारी हुई थी। तो अगर ऐसा ऑप्शन आए तो हम ऑप्शन ए की ओर जाएंगे। इसमें इनको मृत्युदंड की सज़ा दी गई। ठीक है, बहुत ज़बरदस्त है क्वेश्चन, इसमें आप ए ऑप्शन के साथ जाइएगा। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। इसीलिए इस दिन को शहीदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी इसलिए सोच रहा हूँ कि पंद्रह क्वेश्चन रखता हूँ, जस्ट अगली वीडियो में भी बाकी पंद्रह क्वेश्चन पूरे करते हैं। वीडियो कैसा लगा मुझे बताइएगा। बहुत कम समय में, कम समय इसलिए लिया because आसान से क्वेश्चन थे। आपके यहाँ पे कम से कम तेरह से पंद्रह क्वेश्चन सही होने चाहिए पंद्रह में से। बताइएगा स्कोर कैसा रहा। Thank you, thank you so much, bye bye.